हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम आपकी थर्ड क्लास की इंग्लिश की Book-Marigold की एक पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है what's in the mailbox. बच्चों, मेल बॉक्स बोलते हैं लेटर बॉक्स को, जिसके अंदर लेटर्स रखे जाते हैं। बच्चों, ये देखिए, ये है लेटर बॉक्स की ड्राइंग। इसी को हम मेल बॉक्स बोलते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल Little Champs को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Most always when the postman comes with letters 2 or 3, they are for my mother or my dad, but never one for me. Most always का मतलब होता है हमेशा या ज़्यादातर। व्हेन का मतलब होता है जब। पोस्टमैन बोलते हैं डाकिए को। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि डाकिया कौन होता है? बच्चों, डाकिया वो इंसान होता है जो लेटर्स को लेकर आता है। कम का मतलब होता है आना। लेटर बोलते हैं चिट्ठियों को। बट का मतलब होता है लेकिन। नेवर का मतलब होता है कभी भी नहीं। इस पोएम के अंदर एक छोटी बच्ची है जो ये बता रही है कि ज्यादातर या हमेशा जब भी पोस्टमैन यानी कि डाकिया आता है दो तीन लेटर्स के साथ, तो वो जो लेटर्स होते हैं वो या तो मेरी मम्मी के लिए होते हैं या फिर मेरे पापा के लिए, लेकिन उनमें से एक भी लेटर मेरे लिए नहीं होता है। I am going to write some letters though that's what I am going to do, and then my friends will answer me and I will get letters too. Going का मतलब होता है जाना, राइट का मतलब होता है लिखना, सम का मतलब होता है कुछ, दो का मतलब होता है हालांकि या अगर, देन का मतलब होता है फिर, फ्रेंड्स बोलते हैं दोस्तों को, आंसर का मतलब होता है जवाब, गेट का मतलब होता है पाना या किसी चीज का मिलना।
अब छोटी बच्ची ये बोल रही है कि हालांकि अब वो कुछ लेटर्स लिखने जा रही है अपने दोस्तों को। फिर उसके जो दोस्त हैं वो उसको उन लेटर्स का जवाब देंगे और इस तरह से छोटी बच्ची को भी फिर लेटर्स मिल जाया करेंगे।